Myself Shahid Sayyed and I am the owner of GST Seva Kendra dot in. First of all welcome to my channel. बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर्स का और बहुत सारे मेरे को मैसेजेस आ रहे कि क्या अपनी जो TDS के लास्ट क्वार्टर का फाइनेंशियल ईयर 19-20 का जो लास्ट क्वार्टर है उसकी जो पेमेंट्स की ड्यू डेट है क्या वो एक्सटेंड हो गई है, क्योंकि कोविड नाइनटीन की वजह से काफी डेट्स एक्सटेंड हो गई है। तो क्या उसकी पेमेंट्स की भी डेट एक्सटेंड हो गई है, उसकी रिटर्न्स की डेट एक्सटेंड हो गई है? तो मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ कि ये TDS की पेमेंट्स एवरी मंथ होती है, एवरी मंथली होती है TDS की पेमेंट्स जो है, लेकिन रिटर्न्स फाइल क्वार्टरली होता है। तो मार्च मंथ की जो पेमेंट्स है ना, खाली अभी नॉर्मली TDS की पेमेंट्स होती है कि seventh, seventh day of the subsequent month, मतलब कोई भी जैसे मेरे को अप्रैल की पेमेंट्स करना है तो मेरे को मई के सेवन से पहले करना रहता है। लेकिन एक एक्सेप्शनल केस ये है कि आप मार्च की जो पेमेंट्स डेट होती है, मार्च की पेमेंट्स, क्योंकि वो फाइनेंशियल क्लोजिंग होता है ना दोस्तों, इसलिए गवर्नमेंट है ना थर्टी डेज देती है। यानी मार्च की पेमेंट्स आप मार्च की पेमेंट्स आप थर्टी अप्रैल, थर्टी अप्रैल तक का आप कर सकते हो। तो वो डेट में कोई भी नोटिफिकेशन या सर्कुलर नहीं आया दोस्तों, तो आपको थर्टी अप्रैल से पहले आपको जो मार्च की जो पेमेंट्स है वो आपको एनी how करना है, नहीं तो आपको इंटरेस्ट लग जाएगा दोस्तों, 1.5% पर मंथ का इंटरेस्ट लग जाएगा। तो आपको अगर अभी तक आपने पेमेंट्स नहीं किया है दोस्तों TDS की मार्च मंथ की, तो मैं आपको पर्सनली, पर्सनली रिकमेंड करता हूं कि आप लोग वेट मत करो कि इसकी डेट, पेमेंट की डेट एक्सटेंड होने वाली है, क्योंकि पेमेंट्स की कोई डेट एक्सटेंड नहीं होने वाली है। अभी तक होने वाली रहती तो आज 26 हो गया दोस्तों, आ, अभी तक का वो कुछ ना कुछ नोटिफिकेशंस के थ्रू वो एक्सटेंड कर दिए होते, लेकिन अभी तक का ऐसा कोई नोटिफिकेशंस नहीं आया कि जिससे ये मालूम पड़ जाए कि अपने को पेमेंट्स जो मार्च मंथ की पेमेंट्स है उसकी ड्यू डेट, यानी वो पेमेंट्स की ड्यू डेट एक्सटेंड हो गई है। तो मार्च मंथ की जो ड्यू डेट्स है पेमेंट्स की वो थर्टीएथ अप्रैल ही है दोस्तों। लेकिन एक सर्कुलर इश्यू हुआ था nsdl से, उन्होंने ये क्लियरली बोल दिया है कि जो भी अपना जो लास्ट क्वार्टर का, जैसे आपको मैंने बताया कि पेमेंट्स है TDS की मंथली होती है, TDS और TCS की मंथली होती है, लेकिन रिटर्न फाइलिंग क्वार्टरली होती है। तो लास्ट क्वार्टर जो जैन टू मार्च का जो क्वार्टर है फाइनेंशियल ईयर 19-20 का, उसका रिटर्न फाइल कब तक का करना रहता था दोस्तों? पेमेंट्स अप्रैल तक होती थी, लेकिन रिटर्न फाइल थर्टी फर्स्ट मई तक होता था, लेकिन वो डेट एक्सटेंड करके थर्टी जून कर दिया है दोस्तों। तो ये देखिए सर्कुलर की कॉपी आप लोग को स्क्रीन पे दिख रही होगी, जिसमें उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि जो भी डेट्स, यानी मार्च 20 से लेके जून 29 तक का है उसको एक्सटेंड करके थर्टी जून कर दिया है। फिर उधर, उन्होंने इधर क्लियरली मेंशन कर दिया है, in a view of the same the timeline of submit of quarterly TDS और TCS statement has been extended. The revise timeline to furnish the TDS and TCS statement for the quarter 4 for the financial year 19-20 is still is is till June 30th, 2020. All the TIN and FCs are requested to take note the same for the plan and resource accordingly. उन्होंने क्लियरली इधर बोल दिया कि जो लास्ट क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर 1920 का है, जो जैन से मार्च का जो क्वार्टर का रिटर्न्स फाइलिंग की जो ड्यू डेट्स थी, एक्चुअल ड्यू डेट्स थी थर्टी फर्स्ट में, लेकिन वो ड्यू डेट्स अब एक्सटेंड हो गई है थर्टी जून तक, क्योंकि कोविड नाइनटीन की वजह से काफी रिलीफ मिला है। तो दोस्तों RETURN FILING की ड्यू डेट्स एक्सटेंड हुई है, पेमेंट की ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं हुई है। तो आपको पेमेंट थर्टी अप्रैल से पहले ही पेमेंट्स करना है, नहीं तो आपको इंटरेस्ट की इंटरेस्ट आपको भरना पड़ जाएगा 1.5% के लिए। वो वन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से आपको पर मंथ के हिसाब से आपको इंटरेस्ट पेमेंट्स करना पड़ जाएगा दोस्तों। तो मेरे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप लोग ये वेट कर रहे हैं कि इसकी भी डेट एक्सटेंड होगी, तो मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि इसका वेट ना करें। मुझे नहीं लगता कि इसकी डेट एक्सटेंड होगी। अगर कुछ भी नोटिफिकेशंस आता है तो मैं डेफिनेटली उसको इमीडिएटली, वेरी नेक्स्ट डे या तो सेम डे आपको वो वीडियो बना के मैं पोस्ट कर दूंगा। लेकिन आज 26 हो गई है दोस्तों, अभी तक का कोई नोटिफिकेशंस इशू नहीं हुआ income tax डिपार्टमेंट से कि, या nsdl से कि इसकी पेमेंट्स एक्सटेंड हो गई है। तो अभी तक का कुछ भी पेमेंट्स के रिलेटेड कुछ भी नहीं नोटिफिकेशंस ना सर्कुलर आया है, ना income tax डिपार्टमेंट से ना nsdl से। तो इसलिए रिक्वेस्ट है कि थर्टीएथ अप्रैल से पहले आप लोग मार्च मंथ का जो TDS की पेमेंट्स है वो पेमेंट्स कर दीजिए। हाँ, रिटर्न की ड्यू डेट्स एक्सटेंड हो गई है जो थर्टीएथ जून है। तो इस वीडियो में यही बताना था दोस्तों कि आप लोग का रिटर्न्स की पेमेंट्स खाली ड्यू डेट्स, सॉरी रिटर्न की TDS और TCS की ड्यू डेट्स एक्सटेंड हुई है, पेमेंट्स की ड्यू डेट्स एक्सटेंड नहीं हुई है। तो दोस्तों आ, ये चीज, ये वीडियो यहाँ पे मैं खत्म करता हूँ। लेकिन मैं आपको ये चीज और बताना चाहता हूँ कि मैंने अभी अपने चैनल पे पेरोल की सीरीज स्टार्ट किया है। अगर आपको पेरोल सीखना है from start to end with practical session, already 4 video मैंने पोस्ट कर दिया हो। तो अगर आपको पेरोल में अपना करियर बनाना है या तो एज अ पेरोल कंसल्टेंट फ्यूचर में काम करना है, तो वो सीरीज आपके लिए बहुत इफेक्टिव है दोस्तों। आप वो सीरीज देखिए, आपको क्लियरली आइडिया समझ में आएगा कि किस तरीके से पेरोल होता है। इंट्रोडक्शन स्टार्ट किया हूँ मैंने, सैलरी स्ट्रक्चर का वीडियो पोस्ट कर दिया और सैलरी रजिस्टर कैसे बनता है वो सारी वीडियो मैंने पोस्ट कर दिया दोस्तों। और, और भी बहुत सारे आरओसी के रिलेटेड, आरओसी के भी प्रैक्टिकल वीडियोस आने वाले कि प्रैक्टिकली किस तरीके से कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है। आपको लाइव स्क्रीन शेयर करके मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से वो सारी चीजें होती है। फिर आरओसी के फॉर्म्स कैसे भरते हैं, वो सारी चीज आपको लाइव बताऊंगा दोस्तों। तो आपको income tax, GST से रिलेटेड, आरओसी कंप्लायंस से रिलेटेड कोई भी डाउट्स है, क्वेरीज है, तो आप मेरे चैनल पे मेरा अबाउट सेक्शन में मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि इमी आपको twenty, with in twenty four hours के अंदर आपकी क्वेरीज रिजॉल्व कर दूं दोस्तों। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज जाके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए, क्योंकि अब मैं जैसे ही अपलोड करता हूँ वीडियो तो फर्स्ट नोटिफिकेशंस आपको आएंगे।
आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे, मतलब मेरे चैनल पे आपको GST से रिलेटेड, income tax से रिलेटेड, आरओसी कंप्लायंस से रिलेटेड, Labour Law कंप्लायंस से रिलेटेड सारी चीजें अप टू डेट आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलेगा। तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। ये वीडियो पसंद आया तो दोस्तों लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए कि उनको भी पता चल जाए कि पेमेंट्स की डेट एक्सटेंड नहीं हुई है, सिर्फ रिटर्न्स फाइलिंग की डेट एक्सटेंड हुई है। तो यहाँ पे मैं वीडियो खत्म करता हूँ दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.